Good morning student, in last video lecture we will discuss about group 15 elements, today we will discuss about continue of group 15 elements, let's start our topic, सबसे पहले अपन यहां पर लिखते हैं कि group 15 जो है आपके पास group 15, इस group 15 में कौन कौन से element है तो nitrogen है, phosphorus है, arsenic है, antimony है और bismith है, यह कुछ elements इसमें present होते हैं, अब यहां students, last video lecture में मैंने आप लोगों से बात की थी कि जैसे nitrogen है तो उसका electronic configuration 2s2, 2p3 है, यानि कि अपने इसका सिफ balance electronic configuration देख रहे हैं, तो 2s2, 2p3 है, तो इसी तरह से phosphorus का क्या हो जाएगा, 3s2, 3p3, इसी तरह से arsenic का 4s2, 4p3, sb की अगर अपन बात करेंगे तो 5s2, 5p3 हो जाएगा, ठीके न, चलिए, last time अपने इसके अंदर जो उसकी physical properties थी, इसकी जो radius थी, atomic radius वगरा, इनके बारे में आपने डिसकस किया था, आज जो students अपन topic discuss करने वाले हैं, वो एक बहुती important topic है, और वो है आपका oxidation state, oxidation state, oxidation state के बारे में, आप लोगों को सबसे पहले बात, इ यह जो group 15 है, यह minus 3 से लेकर के plus 5 तक की oxidation state को show कर सकते हैं, minus 3 to 5, plus 5 तक की oxidation state को show कर सकते हैं, अब यहाँ एक question यह है, कि यह दोनों ही तरह की, यहाँ पर minus भी show कर सकते हैं, और यहाँ पर यह plus valency को भी show कर सकते हैं, plus oxidation state को भी show कर सकते हैं, पहली बात तो यह हो गई, अब एक बात आपको यह याद रखनी है कि यहाँ पर अगर अगर अपन इस ग्रूप में up to down चलते हैं up to down चलने पर जो negative oxidation state है वो negative oxidation state की tendency जो होती है वो decrease होती चली जाती है tendency decrease हो रही है किसकी negative valency की तो यहाँ पर अपने यह लिख सकते हैं first of all कि यहाँ पर जो minus oxidation या negative oxidation state है negative oxidation state decrease या negative oxidation tendency decrease when we move up to down group के अंदर जब आपन उपर से नीचे की तरफ चलेंगे तो जो negative oxidation state है उसकी tendency क्या हो जाएगी कम हो जाएगी अब कम होने की वज़े क्या है तो यहाँ पर अपने यह लिख देते हैं due to increase metallic property metallic property क्या होती है इसके अंदर increase हो जाती है तो आप लोग जानते हैं कि जो metals होते हैं वो तो normally electrons को donate करते हैं तो यहाँ पर metallic property क्या होती जा रही है? इंक्रीज होती जा रही है आपको पता है कि यहाँ पर यह जो bismith है यह क्या है? एक metal है और जब अपन इन दोनों की बात करते हैं तो इसे अपन metalloids भी बोल सकते हैं या इनको अपन semi metals भी कहते हैं कि यह आपके पास semi metals है इन दोनों की बात करते हैं तो यह क्या है? यह आपके पास non metals है तो आप देख रहे हैं उपर से नीचे जाने पर metallic property क्या हो रही है? increase हो रही है अब metallic property जब increase होगी तो क्या हो जाएगा? metallic property increase होने पर जो negative oxidation state को show करने की tendency है वो decrease हो जाएगी first of all सबसे पहली बात आपको यह याद रखनी है ठीक है? चलो इसी के अंदर आपको एक second point यह भी याद रखना है कि यह जो plus 5 oxidation state है है न? plus 5 oxidation state अब plus 5 oxidation state की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर भी plus 3 and plus 5 दो तरह की oxidation state mainly होती है plus 3 होती है और plus 5 होती है for example जैसे क्या कर दिया गया? यह nitrogen है आपके पास इस nitrogen को आपने fluorine के तीन element या तीन atom के साथ aid करा दिया अब आप जानते हो कि यहाँ पर यह जो fluorine है यह क्या होता है? highly electro negative होता है तो यह electron को अपनी तरफ खीचेगा तो यहाँ पर यह जो nitrogen होगा वो कौन सी valency या कौन सी oxidation state में होगा plus 3 oxidation state में होगा सबसे पहली बात तो आपको यह याद रखनी है लेकिन वहीं अगर अगर अपन बात करते हैं जैसे phosphorus है या जैसे आपके पास other elements है जैसे arsenic है, antimony है तो यहाँ पर जैसे अगर phosphorus की बात करेंगे तो यह PCL 5 बना लेता है और यहाँ अगर अपनी इसकी oxidation state को देखेंगे तो यह plus 5 हो जाती है ठीक है, अच्छा एक और बात यहाँ पर एक important बात यह है students कि यहाँ पर यह NF 3 बना सकता है लेकिन NF 5 नहीं बना सकता क्यों क्योंकि यहाँ पर क्या होता है nitrogen के पास d orbitals absent होते है d orbitals नहीं होते है जैसे आप जानते हो कि यहाँ पर इसका जो electronic configuration formula है वो 2s2 और 2p3 है लेकिन क्या कभी आपने 2d orbitals सुने है नहीं सुने है तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पर s और p दोनों ही orbitals होते है p और बिटल्स नहीं होते है यहाँ पर absent होते है तो इसी वज़े से वो अपने ericrons को ज़्यादा expand नहीं कर सकता वो अपने configuration को ज़्यादा expand नहीं कर सकता और इसी वज़े से क्या हो जाता है यहाँ पर यह NF5 नहीं बना सकता अब यहाँ पर अपन क्या देखना चाहते हैं जैसे अपन यह कह रहे हैं स्टुडेंट्स कि जैसे अपने पास क्या हो रहा है कि मैंने यह कहा कि यह जो positive oxidation state है उसमें भी जैसे plus 3 वाली oxidation state भी है और plus 5 वाली oxidation state भी है when we move up to down जब अपन उपर से नीचे के तरफ चलते हैं ग्रूप के अंदर ग्रूप 15 के अंदर तो जो ग्रूप 15 है उसके अंदर plus 3 oxidation state को show करने की जो tendency होती है वो increase हो जाती है बढ़ जाती है इसकी क्या वज़े होती है कि ऐसा क्यों होता है कि उपर से नीचे जाने पर उपर से नीचे जाने पर ये जो element होते हैं ये element plus 3 नहीं plus 3 show करते हैं बढ़ प्लस 5 को show करना ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं तो इसकी क्या वज़े है इसकी वज़े ये होती है students due to inert pair effect due to inert pair effect ये एक effect होता है इस effect के वज़े से क्या होता है उपर से नीचे के तरफ जाने पर क्या होने लगेगा plus 3 oxidation state को show करने की जो tendency है वो ज़्यादा हो जाएगी compare to plus 5 के अब ये inert pair effect होता क्या है मैं इसको एक बार आपको समझा देता हूँ जैसे आप लोग जानते हैं कि last time जो अपर ने इनके जो इनके electronic configuration की बात के थी तो अभी अपर ने कहा जैसे ये 2S है ये 3S है ये 3P है ये 4S हो जाएगा जैसे ये हो गया आपका 4S2 और 4P 3 हो जाएगा लेकिन मैंने उस time पर students ये कहा था कि यहाँ पर 3D जो होंगे वो complete से fill होंगे 2 हो गया 3,4 और ये 5 हो जाएगा यहाँ पर वापस change कर देता है ये 2 है ये 3 हो जाएगा, ये 4 हो जाएगा तो ये क्या बन जाएगा ये 5S2 और ये 5P3 हो जाएगा तो यहाँ पर 4D जो electrons है वो completely filled है, भरे हुए है इसी तरह से यहाँ पर अगर अपन बात करेंगे तो जैसे ये क्या है ये होगी आपका 6S2 और ये क्या होगी आपका 6P3 हो जाएगा अब यहाँ पर 4F14 जो है वो completely filled है भरे हुए है, तो अब students देखिए यहाँ पर ये D orbitals और यहाँ पर ये F orbitals ये completely filled है अब ये जब completely filled है पहली बात तो आपको ये बता होना चाहिए कि ये जो D orbital और F orbital होते हैं ये size में थोड़े जादा होते हैं बड़े होते हैं, ये फैले हुए होते हैं जब ये फैले हुए होंगे ये तो क्या होगा यहाँ पर अगर अगर अपन बात करें कि इनकी वजह से अब ये क्या है, penultimate shell है अंदर की तरफ present है फोर एक्जामपल, जैसे अगर अपन बात करें देखिए शूजें, जैसे ये nucleus है ये आपकी nucleus है किसी भी element का और ये इसका अंदर वाला shell है और ये इसके बाहर वाले valence shell है अब आप जानते हो जैसे ये 4F14 है जैसे ये 4F14 है और यहाँ पर कोई electron रखे हुए हैं जैसे अपन बात करते हैं ये वाले electron रखे हुए हैं अब ये वाले जो electron से वो थोड़े अंदर होंगे और ये जो होंगे वो थोड़े बाहर की तरफ होंगे क्योंकि S orbital जो होता है वो थोड़ा अंदर की तरफ होता है P orbital जो होता है वो बाहर की तरफ होता है तो अब यहाँ क्या होगा देखिए students अपन जानते हैं कि ये जो nucleus है ये nucleus क्या चाहता है कि इन electrons को अपनी तरफ attract करे इनको अपनी तरफ खीच ले लेकिन क्या होता है ये जो 4M14 के electron से वो क्या चाहते है इनको बाहर की तरफ धकेलना चाहते है but students यहां क्या होता है ये जो आपके orbitals है F orbitals और D orbitals ये कैसे होते हैं पूर शिल्डिंग वाले effect शो करते हैं मतलब ये पूर अच्छी तरह से shield नहीं कर पाते हैं और अच्छी तरह से shield नहीं कर पाने की वजह से यानि कि ये जो nucleus है इस nucleus का effect यहां तक पहुँच जाता है shield मतलब क्या होता है ये जो nucleus है ये nucleus किया कर रहा है यहां effect पहुचा रहा है इसको खीचने की कोशिश कर रहा है अब poor shielding का मतलब क्या हो गया कि ये जो है वो इस effect को रोक नहीं रहे है ये इस effect को रोक नहीं रहे है तो क्या होगा यहां पर बाहर की तرف जो S और P के अंदर और्बिटल से वो क्या हो जाएंगे पूवर शेल्डिंग इफेक्ट की वज़े से नुकलियस की तरफ खिचे हुए रहेंगे जब नुकलियस की तरफ खिचे हुए रहेंगे तो ऐसा होगा कि जो S और्बिटल है उसमेंसे इलक्टोन निकालनप मुश्किल हो जाएगा लेकिन जो P और्बिटल है वो थोड़े बाहर की तरफ है तो वहांसे फिर भी इलक्टोन निकाले जा सकते हैं तो इसलिए क्या हो जाएगा कि ये सिफ तीन इलक्टोन ही डोनेट कर पाएगा ये दो electron donate नहीं हो पाएंगे तो इसी लिए यहाँ पर क्या हो जाएगा plus 3 oxidation stage जो है वो increase हो जाएगे क्यों हो रही है due to inner pair effect और ये inner pair effect क्या होता है जो inner shells होते हैं उसके अंदर जो penultimate F orbital D orbital से जब वो completely filled होते हैं तो nucleus या बाहर वाले electrons को poor shield करते हैं बाहर वाले electrons को उतना shield नहीं कर पाते हैं nucleus के power से बचा नहीं पाते हैं तो वो क्या कहलाता है आपका वो कहलाता है आपका poor shielding effect ठीक है ना students तो यहाँ पर इस तरह से ये दो question है जो complete होते हैं अपने के उपर से नीचे जाने पर क्या हो रहा है और यहाँ पर यह कौन-कौन सी oxidation state को show कर रहा है ठीक है अब एक इसके अंदर बात या आती है students के यह जो nitrogen है वो थोड़ा exception होता है nitrogen जो है वो एक element ऐसा है जो थोड़ा exceptional element है आप लोगों को शुरू से पढ़ाते आए हैं आप लोग जानते हैं कि 9-10 में भी आप लोगों ने सुना है कि nitrogen exception है nitrogen exception है अब यह क्यों exception है actual में nitrogen जो है इसके पास अगर अपन nitrogen की बात करते हैं तो nitrogen के अंदर exception होने की main वज़े यह है कि इसकी जो electron negativity होती है EN का means है electron negativity और यह जो electron negativity होती है वो कैसी होती है high होती है compared to other elements के दूसरी बात दूसरी अगर अपन इसमें बात करते हैं students तो यहाँ पर इसकी जो size होती है जो atomic size होती है वो क्या होती है बहुती कम होती है छोटी होती है compared to other elements के और तीसरी बात जो होती है इसके अंदर वो होती है इसके अंदर students कि इसमें D-orbitals, D-orbitals absent होते हैं, इन तीनों ही वज़े से ये क्या कर सकता है, ये आपके different properties को show कर सकता है, इस वज़े से यहाँ पर ये nitrogen एक exception की तरह behave करता है, ठीक है, चलिए, अब बात करते हैं आपन, कि nitrogen जो है, वो कौन-कौन सी oxidation state को show कर सकता है, तो अगर अपन यहाँ पर देखते हैं, तो nitrogen minus three valency को भी, या three oxidation state को भी show कर सकता है, minus two को भी show कर सकता है, zero को भी show कर सकता है, minus, sorry, plus one को भी show कर सकता है, plus two को भी show कर सकता है, plus three, plus four, and plus five, अब ये कौन-कौन से compound से जिनके बारे में अपन बात कर लेते हैं, देखिए, सबसे पहली बात अगर nitrogen hydrogen के साथ जुड़ जाता है जैसे फूर example इसने क्या बना लिया NH3 बना लिया चीक है तो ये क्या हो जाएगा आपका minus 3 valency वाला हो जाएगा क्योंकि आप जानते हो hydrogen valency क्या शो करेगा plus 1 शो करेगा तो इस nitrogen के उपर oxidation state कौन सी आ जाएगी बिल्कुल सही minus 3 हो जाएगी जब अपन बात करेंगे इसके बारे में तो ये होता है N2H4 अब N2H4 में से जैसे 4 hydrogen है चारो hydrogen की कितनी हो जाएगी plus 4 जब इस पे गिरेगी तो क्या हो जाएगी minus 4 लेकिन क्योंकि 2 nitrogen है तो minus 4 divided by 2 करेंगे तो कितना जाएगा minus का 2 अब देखो 0 0 की अगर अपन बात करते हैं तो जैसे अगर N2 हो गया तो मैंने आप लोगों को बताया है कि अगर N2 या कि 2 element अगर एक साथ होते हैं एक जैसे होते हैं तो उसकी oxidation state कितनी हो जाती है 0 हो जाती है वही अगर अपन बात करें जैसे एक आपके पास से यहाँ पर N2O ठीकि न अब जैसे एक oxygen की कितनी होती है oxygen की oxidation state होती है minus 2 minus 2 जब इस पे गिरेगी तो कितनी हो जाएगी plus का 2 लेकिन क्योंकि 2 nitrogen है तो plus 2 divided by 2 हो जाएगा तो कितना जाएगा 1 आजाएगा अब जैसे इसी तरह से plus तो यहाँ पर यह क्या हो जाएगा NO तो यहाँ पर क्या हो जाएगा यह oxidation state हो जाएगी इसकी plus का 2 ठीकिना फिर उसके बाद अगर अपन बात करें जैसे यह है आपका N2O3 कर दें N2O3 कर दें तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 3 into 2 यानि कितना हो जाएगा 6 6 divided by 2 को इतना हो जाएगा 3 ठीकिन फिर इसी तरह से अगर अपन बात करें जैसे यह nitrogen है इसको कितना बनाना है अपन को 4 बनाना है तो यहाँ पर यह काम करो यहसा कर दो N2O4 कर दो आप लोगों को यह topic अच्छे से समझ में आया होगा important topic है क्या क्या सीखना है आपको इसके अंदर कि oxidation state कौन कौन सी शोर की जाती है tendency क्या होती है oxidation state में यह tendency है कि negative जो tendency है oxidation state के वो up to down चलने पर decrease हो रही है क्यों हो रही है क्योंकि metallic property बढ़ रही है देन उसके बाद plus 3 oxidation state जो है वो क्या हो रही है increase हो रही है compare to plus 5 के क्यों हो रहा है तो inert pair effect की वज़े से हो रहा है बस आपको answer में सिर्फ इतना ही रिखना है inert pair effect की वज़े से वो बात अलग यह है मैंने आपको explain किया है इसमें कि inert pair effect होता क्या है inert pair effect का मतलब यह है कि भाई यह जो है न यह S orbital इसके जो दो electron है वो bond बनाने में participate नहीं करेंगे अब bond बनाने में participate नहीं कर रहे है मतलब उनको अपन क्या बोलेंगे कि यह inactive है और inactive को यह अपन जैसे noble gases inactive होती है तो वहाँ पर उनको यह अपन क्या बोल सकते है inert बोल सकते है inert gases inert gases को बोल रहे है क्योंकि वो inactive है तो इसी तरह से जैसे यहाँ पर यह जो दो electron है वो भी active नहीं है तो active नहीं होने के वज़े से इन electrons को अपन inert pair electrons कह सकते है ठीके चलिए अब उसके बाद next topic को अपन पढ़ते है जो second topic है students वो है आपका reactivity reactivity towards hydrogen आप जानते हैं जब hydrogen से यह react करेगा तो क्या बनेगा formation of hydrides formation of hydrides बना लेते हैं अब अपन बात करते हैं students देखे आप लोगों को पता है जिससे यह group 15 के elements है आपके पास इन group 15 के elements की अगर अपन बात करते हैं इन मेंसे कोई भी element हो उसको अपन मान लेते हैं जैसे आपके पास E है इसमेंसे कोई भी हो सकता है E की चगापे और ये बना सकता है EH3 यानि कि ये trihydride बनाते हैं अब trihydride बनाते हैं तो जैसे ammonia बन जाता है यानि NH3 PH3 बन जाता है ASH3 बन जाता है SPH3 बन जाता है BIH3 बन जाता है ठीक है अब बात ये आती है students कि यहाँ पर ये जैसे for example अबन बात कर रहे हैं आपके पास NH3 है अब NH3 बनता कैसे है या आपको इतना तो पता ही है कि ये हैबर प्रोसेस के थुरू बनाया जाता है और अगर नहीं पे पता है तो इसे अपन nitrogen वाले जो 9 nitrogen आएगा या जो ammonia का process आएगा उसमें अपन पढ़ेंगे कि ammonia जो है हैबर प्रोसेस के थुरू बनता है या जैसे आप लोगों ने 10th क्लास में भी पढ़ा हुआ कि N2 प्लस 3 S2 बनके क्या बना लेता है 2 NH3 बना लेता है अब यहाँ students देखिए ये जो ammonia है इस ammonia के उपर यहाँ पर क्या present होते है दो electrons present होते है या one lone pair present होता है ठीक है चलिए अब देखिए यहाँ अगर मैं बात करूँ तो ये जो nitrogen और hydrogen है ये इस तरह से present है ठीक है ये इस तरह से और यहाँ पर क्या रखे हुए है एक lone pair रखे हुए है ठीक है आपको इतना पता है कि यहाँ पर ये जो structure होता है ये कौन सा होता है SP3 hybridization होने के वज़े से ये tetrahedral structure होता है बट यहाँ पर वैसे PR theory के according क्या हो जाता है ये pyramidal structure हो जाता है चलिए अब देखिए students यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ ये जो आपके पास NH3 है hydride बना रहा है उसी तरह के hydride ये other भी बनाएंगे यानि other जितने भी elements से group 15 के वो भी क्या कराएंगे इसी type के hydride बनाएंगे अब यहाँ पर दो तीन बातें जो आपसे question से पूछी जाती है उनसे अपन डिसकस कर लेते हैं तो ये इस तरह से इसका structure होता है अब इसमें पूछा क्या जाता है students पूछा ये जाता है कि जैसे सबसे पहला question जैसे ये पूछा जाता है आप लोगों से basic strength basic strength अब basic strength जैसे अगर मैं कहूं कि जैसे आपके पास NH3 भी है आपके पास PH3 भी है इसी तरह से A, S, H3 भी आपके पास परजेंट है S, B, H3 भी परजेंट है और B, I, H3 भी परजेंट है ये सारे hydride मालिज़ आपके पास परजेंट है अब क्योंकि आपको पता है कि सबी के पास क्या होता है एक एक loan pair परजेंट होता है जो इनके पास group 15 का elements है और जब यह अपने loan pair को donate करेंगे तो यह क्या कहलाएंगे यह कहलाएंगे लुइस बेस के लाएंगे ठीके ना अब यहां क्या होता है students देखे ये सबसे पहली बात अब यह लुइस बेस किसको electron donate करेंगे तो जो electron deficient होते हैं जिनके पास electron के कमी होती है यानि for example जैसे जाएगा तो इसके पाद आजी चाहिवा गफकर गाजाएगा तो इसके एक ट्रेंड चल जाएगा कि जो basic strength है वो क्या होगा कि अगर group के अंदर आप up to down चल रहे हैं तो जो basic strength है जो basic strength है basic strength वो क्या हो रही है decrease हो रही है तो सबसे पहला question जैसे आप से यह पूछ लिया गया कि ये सारे elements आपको दे रखे हैं, सारे compounds आपको दिये हुए हैं, hydride आपको बताया हुआ है और आपसे पूछ लिया गया कि इनके अंदर इसके basic strength क्या होगी एक बात तो ये, दूसरी बात ये पूछ ले जाता है कि इसमें माली जे basic strength कम क्यों हो रही है तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर nitrogen की size छोटी है और यहाँ पर यह जो है, विसमित जो है, उसकी size बड़ी हो जाती है तो जैसे size increase होगी, वैसे वैसे क्या होगा, यहाँ पर यह जो electrons donate करने की capacity है, वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी चली, अब यह कम क्यों हो जाती है, उनको भी अपन समझ सकते हैं, जैसे for example अगर आपन बात करें, यहाँ पर आपके पास क्या है, nitrogen है अब nitrogen में आप जानते हो, सबसे पहली बात तो यह क्या है, बहुत ही highly electronegative होता है, other element के compare में, ठीकी न, और size इसकी छोटी है तो size छोटी है तो क्या होगा, जैसे यह hydrogen, यह hydrogen, तीन hydrogen रखे होए, अब यहाँ पर electron negativity जाता है, तो यह क्या करेगा, bond के electron को अपनी दरब जादा खीच लेगा, और यहाँ से भी electron को जादा खीच लेगा, यहाँ से भी electron को जादा खीच लेगा, अब इसके पास electron यहाँ से क् हो नहीं है ज्यादा दूर नहीं है तो क vors यह आसाणीस के लेक्टरौन औरनीट कर सकता क्योंकि यहां से पूरी हो रहे है लेकिन अब क्या होता है जैसा áreas होती है और इक्रान की टीटी टी डिक्रीज हो जाती है तो क्या होता है यह justice का opposite हो जाएगा तो फिर वहां से electron निकालना या loan pay donate करना क्या हो जाएगा मुश्किल हो जाएगा जब loan pay donate करना मुश्किल हो जाएगा तो इसका मतलब यह है कि उसकी basic strength क्या हो जाएगी decrease हो जाएगी कम हो जाएगी चलिए तो यह है first trend जो कि आपको याद रखना है देन उसके बाद अगर अपन बात करते हैं second जो अपने पास ट्रेंड आता है वो है आपका thermal stability, thermal stability, hydride के बारे में यह तीन questions जरूर पूशे जाते हैं आप लोगों से तो आप लोग इनको बहुत अच्छे से समझने कोशिश करें, thermal stability, trend पूशे जाती है, thermal stability, तो आप लोगों को यह याद रखना है कि जो इसकी basic strength का trend है वही क्या हो जाएगी, इसकी thermal stability का trend हो जाएगा कि यह जो NH3 है, वो क्या है, highly stable है, then उसके बाद PH3 stable है, then उसके बाद ASH3 stable है, then उसके बाद SBH3 stable है, then उसके बाद यहाँ पर BIH3 stable है, यानि कि सबसे ज़्यादा stable कौन सा है, NH3 है, सबसे less stable कौन सा है, BIH3 है, तेंगे, thermal stability का मंदब यह होता है कि यहाँ पर क्योंकि अपन जाते हैं कि इसकी इलेक्ट्रो नेगिटिविटी कम है नाइट्रोजन जो है अमेशा बाते इसकी यह चलेगी इलेक्ट्रो नेगिटिविटी कम है साइज छोटी है इस वज़े से क्या होता है यहाँ पर covalent bond बनता है वो ज़्यादा strong होते हैं ठीकि न तो यहां पर क्या हो जाता है दीरे दीरे इनके जो bond होते हैं वो क्या हो जाते हैं less strong हो जाते हैं इस वज़े से इनकी thermal stability के अंदर ये change आता है देन इसके बाद अगर अपन बात करें जो last जो आपके पास जो इसका character है वो है reducing character reducing character अब ये जो reducing character है जब अपन बात करते है reducing character की तो याद रखें ये just reverse हो जाएगा अब यहाँ पर अगर अपन ये कहें कि जैसे ये NH3 है ये PH3 है ये ASH3 है ये SBH3 है ये BIH3 है तो सबसे ज़ादा reducing character कौन शो करेगा bismith hydride शो करेंगे ये then उसके बाद ये then उसके बाद ये then उसके बाद ये से कौन निकाल सकता है तो जो एच प्लस आसानी से निकाल पाएगा वो क्या करेगा ज्यादा अच्छा रिडूसिंग करेक्टर शो करेगा लेकिन आप लोगों को पता है कि यह जो NH3 है यह NH3 तो अगर मैं यह कहूंगे इसके पास एक लोन पे रखा हुआ है और इसके पास मतलब इसका रिडूसिंग करेक्टर क्या हो गया लेस हो गया कम हो गया यहाँ पर क्या होता है यह आसानी से एलेक्टर या हाइडोजन जो है वो डॉनेट कर सकता है और जैसे ही हाइडोजन डॉनेट करेगा तो किसी ना किसी को वो हाइडोजन मिल जाएगा तो उसका क्या ह हो जाएगा reduction हो जाएगा तो जो reducing character है किसकी वज़े से हुआ इसकी वज़े से वा तो यहां पर increase हो जाता है तो up to down चलने पर जो reducing character है वो क्या हो रहा है increase हो रहा है बाकी यह जो दोनों है thermal stability और basic strength वो दोनों ही क्या है decrease हो रही है समझ में आया topic देन उसके बाद आगे वाला topic अपने स्टुडेंट्स अब देखे इसके बाद जो अपना topic आता है वो है reactivity towards oxygen यानि की formation of oxide इसके अंदर आपको students यह याद रखना है कि जैसे मालिज्य आपने के दिया यह इन में से कोई एक हो सकता है पर अपने मालिया के E2O3 और एक बन सकता है E2O5 यानि यह दो टैप की oxide जो है normally यह जो group 15 के element से वो बनाते हैं ठीक है इससे पहले अभी अपने nitrogen के oxide देखे थे students अगर अपन nitrogen के oxides के बारे में अपन बात करते हैं तो जैसे nitrogen जो है वो plus 1 से लेकर की plus 5 तक की oxidational state को show करता है और सारे oxide भी बनाता है ठीक है ना अब उसी तरह से क्या होता है अधर जो elements है वो भी इसी टैप के oxide बनाते हैं अब जैसे four example अगर अपन बात करते हैं यहाँ पर तो जैसे students अगर अपन बात करें यहाँ पर जैसे यह nitrogen है यह phosphorus है आरसेनिक है यह antimony है और यह bismith है अब यहाँ क्या होता है जैसे nitrogen की अगर अपन बात करें तो अपने nitrogen के बारे में अपने कहा था कि यह plus one valency को show करने वाले बना सकते हैं plus two valency को show करने वाले plus three वाले plus four वाले और plus five वाले यह सारी valencies को show करने वाले oxide कौन बना सकते हैं nitrogen बना सकते हैं अब जैसे कि अगर अपन बात करते हैं students यहाँ पर कि यह आपका nitrogen है अब nitrogen की अगर अपन को plus one बनानी है तो क्या करना पड अगर प्लस 2 बनानी है तो क्या बनाना पड़ेगा N2O बनाना पड़ेगा अगर अपन को 3 बनानी है तो यहां पर क्या करना पड़ेगा यहां पर अपन इसको N2O3 करना पड़ेगा यहां कि यह क्या हो जाएगा N2O3 हो जाएगा जिससे क्या हो जाएगा 3 into 2 यानि 6 6 divided by 2 यानि कि 3 हो जाएगा देन उसके बाद यहां पर N2O4 यहां पर आ जाएगा यह N2O5 ठीक है अब आपको यह याद रखना है Students के Nitrogen तो इतने सारे Oxide बना रहा है जिसमें Plus 1 से लेकर के Plus 5 तक है बट यहां पर यह जो Phosphorus है यह 2 नहीं बनाते हैं Arsenic भी यह 2 नहीं बनातें Antimony नहीं बनातें, Bismuth नहीं बनातें इन में क्या होता है ये manly जो oxide बनाते हैं वो एक तो बनाते हैं प्लस 3 वाला और एक बनाते हैं प्लस 5 वाला क्योंकि अपन जानते हैं कि ये प्लस 3 और प्लस 5 oxidation state को ही ज़्यादा तर शो करते हैं तो अब जैसे अगर अपन बात करना चाहते हैं P4O6 बना सकता है P4O8 बना सकता है कितना होगर इससे 8 दूनी 16 दूनी और ये P4O5 बना सकता है ठीक है लेकिन जब अपन बात करते हैं आरसेनिक और एंटिमनी और बिस्मित ये तो ये सिर्फ और सिर्फ प्लस 3 वाले और प्लस 5 वाले oxidation state के ही शो कर सकते हैं जैसे अब यहाँ पर ये क्या बना रहा है N2O3 तो ये क्या बना लेगा ये बना लेगा आपका AS2O3 बना लेगा जैसे यहाँ क्या बना रहा है N2O5 तो यहाँ पर ये क्या बना लेगा ये बना लेगा आपका AS2O5 इसी तरह से सेम जो Sb है वो भी क्या बनाएगा इसी type का ये क्या बना लेगा Sb2O3 और ये क्या बना लेगा Sb2O5 इसी तरह से यहां पर ये Bi2O3 बना रहा है ये Bi2O5 बना लेगा ठीक है ने इस टरह से क्या होता है इनके अंदर oxide बनते हैं mainly आपको क्या याद रखना है यह table आपको याद रखने की ज़रूत नहीं है इस table को आपको याद रखने की ज़रूत नहीं है आपको यह topic है इस topic में से बस यह याद रखना है कि एक तो यह E2-O3 type का और एक यह E2-O5 type के oxide बनाते हैं first of all तो आपको यह याद रखना है दूसरी बात आपको यह याद रखना है कि जितनी ज्यादा oxidation state होगी किसी element या किसी compound की किसी oxide की वो उतना ही ज्यादा क्या हो जाएगा acidic nature का हो जाएगा एक बात तो यह याद रखनी है तो आपको यह याद रखना है कि more acidic या more oxidation state more oxidation state more acidic पहली बात दूसरी बात इसके अंदर यह याद रखनी है कि acidic strength या acidic character decrease when we move up to down उपर से नीचे जाने पर acidic character क्या हो रहा है कम हो रहा है यानि कि अब जब यहां से यहां चलेंगे तो acidic character क्या हो जाएगा कम हो जाएगा और आपको यह पता होना चाहिए जैसे आपके पास plus 3 और plus 5 mostly तो यह दोनों ही है तो आप आप से पूछ लिया गया जैसे यह और यह इन दोनों में से कौन सा ज्यादा acidic होगा तो आपको यह वाला write करना है क्यों क्योंकि आप जानते हो कि जितनी ज्यादा oxidation state होगी उतना ही ज्यादा acidic character होगा तो इस वज़े से क्या होगा कि जितनी ज्यादा acidic character यानि कि उतनी ही ज्यादा oxidation state अब देन इसके बाद अपना जो next topic आता है वो है students reactivity towards halogen reactivity towards halogen यानि कि formation of halide अब देखिए students आप लोग जानते हैं nitrogen, phosphorus, antimony, bismethy यह सभी जो element है उनको अपन ई से represent कर सकते हैं यह ex3 and ex5 इन दो type के halide यह manly बनाते हैं एक बात आपको यह याद रखनी है कि NF3 are formed but NF5 are not formed due to absent of d orbitals d orbitals absent होते हैं यह बात अपने कुछ ताइम पहले भी अपने discuss की थी कि NF3 बन सकता है लेकिन NF5 नहीं बन सकता क्यों क्योंकि nitrogen के पास d orbital present नहीं है ठीक है मैं लिए आपको यह बात याद रखनी है अब अपन बात करते हैं जैसे इनके structure के बारे में कि इनका structure कैसा होता है for example जैसे आपके पास एक तो है PCL3 और एक है आपके पास PCL5 दोनों चीज़े अब आपको पता होना चाहिए जैसे यह PCL3 है तो इस PCL3 के अंदर इसका जो hybridization होता है वो कौन सा होता है SP3 hybridization होता है sorry SP2 hybridization होता है क्योंकि तीन CL जुड़े हुए है तो तीन CL जुड़े हुए है मतलब ये तीन सिगमा bonds बना रहा है तो जितने number of sigma bonds बनते हैं उतना ही क्या हो जाता है hybridization हो जाता है कि अगर number of sigma bond अगर आपके पास 4 है तो hybridization कौन सा हो जाएगा SP3 हो जाएगा अगर number of sigma bond 3 है तो क्या बन जाएगा SP2 बन जाएगा इसी तरह से अगर अपन बात करें यहाँ पर कितने हैं 5 है तो क्या बन जाएगा यह बन जाएगा SP3D यह आप 11th class में पढ़ चुके हो hybridization अगर hybridization आपको नहीं आता है तो एक बार आप लोग उसको 11th class का जो topic है hybridization उसे जरूर देखें उससे related आप लोग क्योंकि जब तक आपको hybridization नहीं आएगा आपको structure के बारे में knowledge नहीं रहेगा ठीक है चलिए अब यहाँ पर क्या है जैसे यह SP2 hybridization है अब जब SP2 hybridization है तो मत्तब structure कौन सा हो जाएगा इसका structure हो जाएगा trigonal structure हो जाएगा अब जब trigonal structure हो जाता है तो ये रहता कैसे है? जैसे ये P है, यहाँ पर ये CL है, यहाँ ये CL है, और यहाँ पर ये CL है तो ये क्या है? ये उस तरह का एक trigonal structure बन जाता है जिनके अंदर तीनो bonds जो होते हैं वो equal length के होते हैं एक बात तो ये याद रखी है जब अपन बात करते हैं PCL5 में तो यह जो P है इस पर hybridization चेक किया जाता है तो यहाँ पर hybridization आता है SP3D अब SP3D hybridization है तो इसका means यह है कि यहाँ पर जो structure बनेगा वो क्या हो जाएगा trigonal bipyramidal अब जैसे यह trigonal bipyramidal structure कैसा होता है यहाँ पर यह phosphorus है यहाँ CL लगा दिया यह भी CL लगा दिया यहाँ पर भी CL लगा दिया तीन तो यह हो गए अब एक जो है यहाँ उपर की तरफ होता है और एक जो होता है यहाँ नीचे की तरह होता है ठीक है ना तो इस तरह से क्या होता है students यहाँ पर आप देखी यह जो PCL 5 है उसका structure कुछ इस तरह से होता है यह जो structure होता है इसको अपन कहते हैं trigonal bipyramid यानि कि trigonal है लेकिन 2 pyramidal structure भी है जैसे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर चुड़ेगा इसी तरह से यह भी यहाँ पर attach हो जाएगा यानि कि क्या होगा by pyramidal structure बन जाएगा और यहाँ अगर आपन बात करते हैं trigonal structure होता है, अब student एक बात की आती है कि क्या इसके अंदर ये 5 जो bonds हैं क्या वो equal length के हैं, तो नहीं यहां पर 5 जो bonds हैं, वो equal length के नहीं है इनकी जो length होती है, वो different होती है compared to इसके, क्यों क्योंकि अपन जानते हैं कि यहां पर क्या होगा, यहां गर अपन यह देखते हैं तो इनके बीच में जो repulsion होता है repulsion की वज़े से ये एक fixed length को चुन लेते हैं यानि कि इनके अंदर ये अपने आपको इस तरह से adjust करते हैं जिससे कि इनके अंदर कम से कम repulsion हो लेकिन यहां क्या होता है, इनकी जो length होती है वो repulsion होने की वज़े से थोड़ी सी जादा हो जाती है यह आपको याद रखने हैं कि इनकी ये जो axial होते हैं इनको क्या बोलते हैं, आपन axial बोलते हैं ये axial होते हैं, जो axial bond है, इनकी length जो होती है वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है पहली बात तो ये अब एक कोशन इसमें स्टूडेंस ये भी पूछा जाता है कि ये जो आपके पास PCL 3 है और एक आपके पास PCL 5 है इन दोनों में से ज़्यादा कोवेलेंट नेचर कौन शो करता है तो पहली बात तो आपसे ये पूछी ज आती है तो अब को याद रखना है कि ये जो PCL 5 होता है ये कैसा होता है तो तो ये कोवेलेंट नेचर आइन नेचर डिक्रीज होना बढ़ना ये किस पर डिबेंड लोल के उपार जो पाजान स्रूल है उसके इन्पार काज़जोंत डिये होता है कि जैसे मालीजे यहाँ पर क्या है यहाँ पर क्या है यह आपके पास एक kateion है और यहाँ पर मालीजे को यह बड़ा सा क्या रखा हुआ है elements रखा हुआ है जो कि negative है अब यह जितना ज़्यादा यह छोटा होगा और यह जितना ज़्यादा बड़ा होगा तो उसका polarization और ज़्यादा होगा तो जब polarization ज़्यादा होगा तो उसका means यह है कि वहाँ पर अब यानि कि अब आपको इस positive वाले character को increase करना है तो पोजेटिव करेक्टर को increase करना है तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यह जो PCL 5 है इसके अंदर phosphorus की oxidation state कितनी है प्लस 5 है और यहाँ अगर मैं बात करूँ तो यह कितनी है प्लस 3 है तो अब देखिए students यहाँ प्लस 3 ह यहाँ प्लस 5 है तो ज़्यादा positive charge किसके पास है इसके पास है तो यहाँ से यह ज़्यादा polarizing power शो करेगा जब ज़्यादा polarizing power होगी polarization ज़्यादा होगा तो covalent nature भी क्या हो जाएगा ज़्यादा हो जाएगा तो इस तरह से students question आप से पूछे जाते हैं मैंने आपको notes provide कर व रहें और इन वीडियो से भी आप लोग इसमें help लें ठीक है तो इसकी बात जो अपना topic आता है students वो है आपका reactivity to अब देखिए students normally क्या होता है यह medal के साथ जो है वो minus three valences को show करते हैं छोटा सा topic के बहुत ज़्यादा important नहीं है जैसे यहाँ पर अगर अपन बात करें तो यह हो जाता है CA3NA2 sorry CA3N2 तो यहाँ पर यह minus जो है three valences को show करेगा क्योंकि आपको पता है CA की कितने होती है plus two होती है plus two होने के विज़े से plus two into three यानिकी plus six plus six जब इस पर गिरेंगे तो क्या हो जाएंगे minus के six minus के six divided by two होगा तो कितना हो जाएगा minus का three हो जाएगा इसी तरह से जैसे अगर अप P2 बना सकता है इसी तरह से जैसे एने टू एने टू एस बना सकता है तो यह इस टाइप के जो है इनके जो है मैटल के साथ रियक्ट करके भी compound बनाये जा सकते हैं ठीक है students तो यह है आपके group 15 elements के कुछ properties या physical और chemical properties बनाय Um waktu बनायों किवी से जाय Mुरी जाय मेर जाएगा size